आस्मान में सिर उठा कर, घने बादलों को चीर कर, रोशनी का संकल पले, अभी तो सुरजूगा है, द्रड निश्चे के साथ चल कर, हर मुश्किल को पार कर, गोर अंधेरे को मिटाने, अभी तो सुरजूगा है, आस्मान में सर उठा कर, घने बादलों को चीर कर, अभी तो सुरजूगा है, चंद्रियान की सफलता ने उत्सव के इस माहुल को कई गुना बढ़ा दिया है, चंद्रियान को चंद्रमा पर पहुँचे, तीन दिन से ज़्यादा का समय हो रहा है, इस सफलता इतनी बड़ी है, कि इसकी जितनी चर्चा की जाएं, वो कम है, जब आज आप से बात कर रहा हूँ, देख पुरानी मेरी कविता की कुछ पंक्तिय याद आ रही है, आस्मान में सिर उठा कर, घने बादलों को चीर कर, रोशनी का संकल पले, अभी तो सूरजूगा है, द्रड निश्चे के कर, गोर अंधेरे को मिटाने, अभी तो सूरजूगा है, आस्मान में सर उठा कर, घने बादलों को चीर कर, अभी तो सूरजूगा है, मेरे परिवारजन, 23 अगस्त को, भारत ने, और भारत के चंद्रियान ने, ये साबित कर दिया है, कि संकल्प के कुछ सूरज, चांद पर भी उगते हैं, मीशन चंद्रियान, नए भारत के उस स्पिरिट का प्रतिक बन गया है, जो हर हाल में, जीतना चाहता है, और हर हाल में, जीतना जानता भी है, साथियों, इस मिशन का, एक पक्ष ऐसा भी रहा, जिसकी आज, मैं आप सब के साथ, विशेश तोर पर, चर्चा करना चाहता हूँ, आपको याद होगा, इस बार मैंने लाल के लिए से कहा है, कि हमें विमेन लेट डेवलेब्मेन को, राष्ट्रिय चरित्र के रूप में ससक्त करना है, जहां महिला शक्ति का सामर्थ जुड़ जाता है, वहां असंभो को भी संभो बनाया जा सकता है, भारत का मिशन चंद्रयान नारी शक्ति का भी जीवन्त उदाहरण है, इस पूरे मिशन में अनेको विमेन साइन्टिस्ट और इंजिनियर्स सीधे तोर पर जुड़ी रही है, इन्होंने अलग-अलग सिस्टिम्स के प्रोजेक्ट डारेक्टर, प्रोजेक्ट मैनेजर, ऐस इसे कई एहम जिम्मेदारिया सबाली हैं, भारत की बेटियां अब अनन्त समझे जाने वाले अंतरिक्ष को भी चुनावती दे रही हैं, किसी देश की बेटियां जब इतनी आकांशी हो जाए, तो उसे उस देश को दिक्सिद बनने से भला कौन रोप सकता है, साथियों, हमने इतनी उँची उडान इसलिए पूरी की हैं, क्योंकि आज हमारे सपने भी बड़े हैं, और हमारे प्रयास भी बड़े हैं, चंद्रयान तीन की सफलता में, हमारे वैज्यानिकों के साथ ही, दूसरे सेक्टर्स की भी एहम भूमिका रही हैं, तमाम पार्ट्स और तक्नीकी जरूतों को फूरा करने में, कितने ही देश्वासियों ने उगदान दिया है, जब सब का प्रयास लगा, तो सफलता भी मिली, यही चंद्रयान तीन की सबसे बड़ी सफलता है, मैं काम ना करता हूँ, कि आगे भी हमारा स्पेस सेक्टर सब का प्रयास से ऐसी ही अंगिनत सफलताएं हासिल करेगा।